नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। खाद्य तेलों में उबाल, सस्ती हुई चीनी। एक साल में 120 प्रतिशत महंगा हुआ पाम ऑयल, चॉकलेट से लेकर साबुन, लिपस्टिक तक असर। ईद के अवकाश के कारण गुरुवार को एमसीएक्स सराफा बाजार और घरेलू शेयर बाजार साथ ही मुद्रा बाजार बंद रहा है। कारोबारियों ने बताया कि एमसीएक्स में कोई कारोबार नहीं हुआ, वहीं शेयर बाजार में छुट्टी रही, साथ ही मुद्रा बाजार में भी अवकाश रहा है। ईद की छुट्टी की वजह से कोई कारोबार नहीं हुआ है। विदेशों में खाद्य तेलों में रही नरमी के बीच दिल्ली थोक जिन्स बाजार में गुरुवार को इनके दाम उछल गए। चीनी और मूंग दाल के भाव टूट गए, जबकि गुड़ में मजबूती देखी गई। तेल तिलहन की बात करें तो वैश्विक स्तर पर जुलाई का अमेरिकी सोया तेल वायदा शून्य दशमलव उनतीस सेंट फिसल कर सैंसठ दशमलव ग्यारह सेंट प्रति पौड बुला गया। मलेशिया के बुरसा मलेशिया डेरिवेटिव एक्सचेंज में ईद का अवकाश रहा। स्थानीय बाजार में आवक कम रहने से सरसों तेल में सात सौ तैंतीस रुपये प्रति क्विंटल का जबरदस्त उछाल देखा गया। मूंगफली तेल की कीमत दो सौ चौरानवे रुपये और वनस्पति की दो सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल बढ़ी। सूरजमुखी तेल, सोया तेल और पाम ऑयल के भाव में कोई बदलाव नहीं हुआ। वहीं गुड़ चीनी की बात करें तो मीठे की बाजार में चीनी की ग्राहकी उतरने से इसके भाव बीस रुपए प्रति क्विंटल तक टूट गए। आवक कम रहने से गुड़ की तेजी जारी रही और आज लगातार तीसरे दिन यह पचास रुपए प्रति क्विंटल महंगा हुआ। दाल दलहन की बात करें तो ग्राहकी उतरने से मूंग दाल पचास रुपए प्रति क्विंटल सस्ती हुई। चना दाल, उड़द दाल, मसूर दाल और अरहर दाल के दाम स्थिर रहे। चने के भाव में भी कोई बदलाव नहीं हुआ। अनाज की बात करें तो गेहूं की कीमत अपरिवर्तित रही और चावल के दाम भी गत दिवस के स्तर पर पड़े रहे। Bureau report, INBCN NEWS. दुनिया में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले खाद्य तेल पाम ऑयल की कीमत में बेतहाशा उछाल आने से रेस्टोरेंट से लेकर कन्फेक्शनरी और कॉस्मेटिक तक सभी चीजें महंगी हो गई है। इसके चलते इनकी खपत के पैटर्न में बदलाव आने की संभावना जताई जा रही है। पाम ऑयल महंगा होने का खामियाजा चॉकलेट इंडस्ट्री को भी भुगतना पड़ सकता है। पाम ऑयल में पिछले साल 120 प्रतिशत से ज्यादा उछाल आ चुका है। पाम ऑयल का इस्तेमाल न केवल किचन में बल्कि चॉकलेट, पेस्ट्रीज, साबुन, लिपस्टिक, बायोफ्यूल और तमाम एशियाई देशों के रेस्टोरेंट में भी होता है। पाम ऑयल महंगा होने से उन सभी प्रोडक्ट्स की लागत बढ़ती जा रही है जिनमें इसका इस्तेमाल होता है। एक अध्ययन रिपोर्ट में अनुमान लगाया गया है कि सुपरमार्केट में बिकने वाले करीब आधे डिब्बा बंद प्रोडक्ट्स में पाम ऑयल होता है।
Bureau report, BCN news.
Gujarat की विभिन्न मंडियों में गर्मी के मौसम की मूंगफली फसल की आवक बढ़ने के कारण स्थानीय मंडी में मूंगफली तेल की कीमतों में गिरावट का रुख था। मांग बढ़ने से सीपीओ तथा पामोलिन तेल की कीमतों में लाभ दर्ज हुआ है।
सूत्रों ने कहा कि गुजरात सहित उत्पादक राज्यों में मूंगफली की नई फसल की मंडियों में आवक बढ़ रही है, जिससे मूंगफली और तेल दोनों में गिरावट है। इसके अलावा सीपीओ और पामोलिन सस्ता होने की वजह से मांग होने के कारण इनको समर्थन था, जिससे इनमें सुधार दिखा। सरकार को लगभग डेढ़ लाख टन सोयाबीन के उम्दा बीजों का इंतजाम रखना होगा। उनका अनुमान है कि इस बार सोयाबीन का बेहतर दाम देखते हुए किसान बिजाई बढ़ाएंगे और अच्छे बीज की मांग बढ़ेगी। सोयाबीन की पिछली फसल असमय बरसात की वजह से काफी दागी निकली थी। ऐसे में उत्पादन बढ़ाने के लिए जरूरी है कि सोयाबीन के बेहतर बीज की आपूर्ति बढ़ाई जाए। इस बार सोयाबीन की पैदावार अच्छी होने की संभावना की वजह से देश को इस तेल का कम आयात करना पड़ेगा। बाजार विशेषज्ञ मानते हैं कि तेल तिलहन के घरेलू उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए किसानों को इसके बेहतर दाम मिलना जरूरी है। किसानों की आय बढ़ने से अर्थव्यवस्था के अन्य क्षेत्रों को बल मिलेगा। Bureau report, BCN news.
दूरसंचार नियामक ट्राई के नवीनतम आंकड़े के मुताबिक अप्रैल में 20.1 मेगाबिट प्रति सेकंड की डेटा डाउनलोड रेट के साथ रिलायंस जियो 4G रफ्तार की सूची में शीर्ष पर था, जबकि 6.7 एमबीपीएस की अपलोड रफ्तार के साथ वोडाफोन अपलोड रेट पे सबसे आगे था। वोडाफोन की तुलना में जियो की डाउनलोड की रफ्तार तीन गुना ज्यादा थी। खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
खाद्य तेलों में उबाल, सस्ती हुई चीनी। एक साल में 120 प्रतिशत महंगा हुआ पाम ऑयल, चॉकलेट से लेकर साबुन, लिपस्टिक तक असर।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।